Welcome to my kitchen. आज मैं अपनी किचन में बनाने जा रही हूँ Bathwe Ke Cutlet. इसके लिए मैंने ढाई सौ ग्राम बथुआ लिया और उसको बॉईल कर कर रख लिया है। एक बाउल बेसन लिया है, एक चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट, नमक स्वाद के अनुसार, आधा चम्मच चाट मसाला, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आध थोड़ी सी हल्दी ली है। सबसे पहले हम बथुए में बेसन को ऐड कर देंगे और सारे मसाले कर देंगे और इनको मिक्स करेंगे। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर रहे हैं। अगर ज़रूरत पड़ी तो एक आध चम्मच पानी डालेंगे। हमारा डो थोड़ा टाइट होना चाहिए। मैंने इसमें एक भी बूंद पानी का इस्तेमाल नहीं किया है। अब हम इसके दो पोर्शन कर लेंगे और इस तरह से हल्का सा हाथ पर पानी लगाकर कटलेट को तैयार करेंगे। इसी तरह से हम दूसरा पोर्शन लेंगे और इसका भी इसी तरह से बना लेंगे। हमने एक प्लेट ले ली है और उस पर एल्युमिनियम फॉइल लगा ली है। अब हम अपने कटलेट इस पर सेट कर देंगे। हमने एक कढ़ाई ले ली थी और उसमें पानी बॉईल करने के लिए रख दिया था। अब हम इसमें ये प्लेट रख देंगे और ऊपर से कवर कर कर बीस से इसको पकते हुए बीस से पच्चीस मिनट हो चुके हैं। अब ये तैयार है। अब हम गैस ऑफ कर देंगे और इनको निकाल कर ठंडा करेंगे। हमारे कटलेट ठंडे हो चुके हैं। अब हम इसको थोड़ा मोटा मोटा कट कर लेंगे। इतना मोटा कट करेंगे।
हमने सब पीसेस को काट लिया है। अब हम इनको फ्राई करेंगे। हमने एक पैन ले लिया है और उसमें मस्टर्ड ऑयल ऐड कर दिया है, दो सर्विंग स्पून। अब हमारा तेल गर्म हो चुका है। इसमें सबसे पहले हम हींग, एक चम्मच जीरा, अब जीरे को थोड़ा चटकने देंगे। इसके बाद हम एक एक पीस को ऑयल में ड्रॉप कर देंगे और इनको गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। मस्टर्ड ऑयल में फ्राई करने से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। एक मिनट के लिए हम इसको इसी तरह रहने देंगे। एक मिनट के बाद साइड चेंज कर देंगे। एक मिनट हो चुका है। अब हम साइड चेंज कर देते हैं सब पीसों की, और दूसरी तरफ भी हम एक मिनट ही तक सेकेंगे। हमारे सभी पीस दूसरी तरह दूसरी तरफ से भी अच्छी तरह फ्राई हो चुके हैं। अब हम गैस ऑफ कर देंगे और इनको निकाल लेंगे बाहर। हमारी कटलेट बनकर तैयार है। ये सर्व करने के लिए रेडी है। इसको चाय के साथ सर्व करें। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।